एक मिनिट पहले कुछ और बोलना चाहूंगा, यह चीज भी परमात्मा ही करता है, जो चीज जब होनी है, जब आपको गुद्धी आनी है, जब आपने किसी के चेंडों में आना है, उसी वकत ही आना है, आएसे कोई दो साल पहले गुरुजी ने हमारे आशिवाद गार्डन म में जाते हैं, मैं बुर्गामा का रहने वादा हूं, तो वहाँ पर इनको सुना, इन्होंने पैठे का रस बताया था, कभी पी लिया, कभी नहीं पी लिया, फिर उसके बाद इन्होंने साथ सेक्टर, चार सेक्टर में भी आए थे, वहाँ भी इनके दर्शन हुए, लेकिन मन की अंदर पिसी का सत आपको पकड़ता रहता है, तो आज से कोई तीन मीने पहले मैं यहां आया था, मिरी मिसिस भी थी और एक और हमारे जानने वाले भी आई थी, तो हम लोगों ने आये तो थोड़ा सा जिकर हुआ, गुरू जी ने हलांकि बताया कि इस तरीके से तो गुरू जी ने जैसे वो बहन ने बताया कि आप सब्जियों का रस लीजिए, तो मैं स्टीम वेजिटेबल खानी किरू करी, फ्रूट लिया, लेकिन हमने यह बोला कि गुरू जी हम तो बिल्कुल अनाज के बिना तो नहीं रह सकते, तो इन्होंने इजादत दे दी कि चलो आप मिर्थी की फुल का दिन में खालिया करो, तो फर्मात्मा की किरापासे, आज यह तीसरा महिना है, मैंने इस फ़कर 97-98, नो किलो वजन कम किया जी है, लेकिन उस वजन से ज्यादा, सबसे जरूरी जो हुआ जी, मतलब कभी भी मैं कुछ करता था तो गुरू जी को आपको परणाम देली किया जी, बहुत, आत्मा से जबी भी कुछ लिया, गरुआन के साथ साथ आपको दन्यवादी है, तो उसका बहुत फरक पड़ाया जी, अभी जो आज आप लोगों के एक्स्पिरियन्स सुनने के बाद, अभी क्या हुआ जी मैं भी रिटायर हुए, म मैं चाहूंगा अगर परमात्मा ने चाहा और परमात्मा ने इच्छा करी, तो मैं इन आपके साथ जुड़ा रहुँगा, उसके इलावा एक और चीज मैं बताना चाहता था, जुडने का गुरुजी आप में जो सत है ना, वो सत दिमाग में घूमता रहता है, वो सत ही तो लोग जाते जाते डेट बज गया, लेकिन सुबेरे छे वजे उठके आत्मा ने का नहीं, जाना ही है, तो यह कहीं इश्वर की कॉल है और एक प्यार है, उसके लिए मैं आपका बहुत-बहुत भूमेवाद है, और नहीं जुदने का तो मतलब ही नहीं है, मैं और पूर